हेलो फ्रेंड्स, गर्मियों की शुरुआत हो गई है। इस टाइम पे ना प्लांटर में चींटियाँ बहुत ही ज़्यादा आने लग जाती हैं और सभी पौधों को अपना ख़राब कर देती हैं, या फिर मिली बग कहिए, ब्लैक बग कहिए, या फिर एफिड्स कहिए, किसी तरीके का ना इस टाइम में फंगस बहुत ज़्यादा लगता है। क्योंकि प्लांट्स में हम लोग चाहते हैं ह्यूमिडिटी बनी रहे और ह्यूमिडिटी जब बनाते हैं तो फिर वो फंगस अटैक बहुत ही ज़्यादा करता है। स्पाइडर माइट्स भी बहुत ज़्यादा लगते हैं। तो इस टाइम पे ऐसे Fungicide का आज मैं बताने वाली हूँ जो सभी पौधों का इलाज करेगा, सभी बीमारियों को दूर भगाएगा। आज मैं ऐसे ही Fungicide लेकर आई हूँ, चाहे किसी प्रकार का भी कीड़े हो, फंगस हो, चाहे वो सकुलेंट में लगा हो या किसी परमानेंट प्लांट में लगा हो, चाहे फ्लावरिंग प्लांट में लगा हो या फिर आप ऑर्नामेंटल प्लांट्स में देख सकते हैं, या इंडोर हो या आउटडोर हो, किसी प्रकार का पौधे हो, सभी तरह के कीड़ों से आपको छुटकारा दिलाएगा और बहुत ही जल्दी दिलाता है। चाहे वो मिट्टी के अंदर लगा हुआ फंगस हो, प्लांटर में लगा हुआ चींटी हो, चींटी भी ना पौधों को बहुत ज़्यादा नुकसान करती है। तो इस तरीके से फंगस वगैरह अक्सर लग जाती है। तो इन सभी फंगस से छुटकारा पाने के लिए आज मैं ऐसे Fungicide लेकर आई हूँ जो सभी बीमारियों को आपके पौधों से दूर भगाएगा और बिल्कुल फ्री में जब घर में ही मिल जाता है तो किसे करना पसंद नहीं आता है। तो एक एक चम्मच सभी प्लांटर में इस तरीके से डाल दीजिएगा ना, तो सभी पौधे आपके हेल्दी और स्वस्थ रहेंगे। और जैसे जैसे प्लांटर का साइज है उस तरीके से आप डाल दीजिए। 15 से 16 इंच तक के गमले का है ना, उसमें आप एक चम्मच डालिएगा तो काम कर जाएगा, लेकिन और भी अधिक बड़ा प्लांटर है तो उसमें और अधिक डालिए। इस तरह से जो गुलदाउदी का पौधा हमने सेव कर दिया था उसमें भी देखिए इस तरह से आप देख रहे होंगे कि बहुत सारे बग वगैरह आए हुए हैं, सभी इंसेक्ट्स हैं और सभी पौधों को नुकसान कर देंगे। तो जैसे जैसे गर्मियाँ बढ़ती जाती है कीड़े मकोड़े का अटैक बहुत ही ज़्यादा होता है और स्पाइडर माइट्स का भी तो बहुत ज़्यादा इस टाइम में गुलाब पे ना बहुत ही ज़्यादा होती है। तो आज ऐसी ही मैं फ्री की चीज़ बिल्कुल लेकर आई हूँ जिससे सभी बीमारी भाग जाएगी आपकी और दूसरा कुछ आपको करने की ज़रूरत भी नहीं होगी। और जो Fungicide में डाली हूँ ना उससे सॉइल भी फर्टाइल हो चुकी है और इसमें फिर से गर्मियों में भी कलियाँ बनने लग गई है। तो इस तरह से आप भी गुलदाउदी को सेव किए हैं नहीं हैं तो आप भी इस तरह से सेव करके रख लीजिए। यहाँ पर देखिए मैं गुलाब के पौधों में भी सभी में डाल रही हूँ और जितने भी प्लांटर आपके हैं सभी में डाल दीजिए। परमानेंट हो, ऑर्नामेंटल हो या फ्लावरिंग प्लांट हो या सो प्लांट हो, कोई सा भी पौधा हो, सभी प्लांटर में इस टाइम पे आप डाल दीजिए, क्योंकि गर्मी ऑलरेडी शुरू हो चुकी है और इस टाइम में ना अटैक जब एक बार प्लांटर में लग जाएगी, एक बार फंगस का जब अटैक हो जाएगा तो वो जल्दी से भागता नहीं है। और ऐसा ना कीजिएगा कि इस प्लांटर में तो अटैक ही नहीं है तो इसमें डालेंगे नहीं। जिस प्लांटर में अटैक नहीं है कीड़ों मकोड़ों का, उसके बगल वाले में भी जरूर डालिए, क्योंकि जिसमें आप उपचार कीजिएगा तो उसे निकल कर बर्गर वाले प्लांटर में वो चला जाएगा, तो इस तरह से दूसरे पौधों को भी नुकसान करेगा। तो इस तरह से सारे प्लांटर में एक बार तो आप डाल ही दीजिए।
ताकि पूरी गर्मी आपके पौधे स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और गर्मियों में बचे रहें। क्योंकि सभी कीड़े मकोड़े और सभी जो होते हैं सभी अक्सर ह्यूमिडिटी को पसंद करते हैं और इस तरह से पौधों को बहुत ही ज़्यादा नुकसान करते हैं। तो आमतौर पर हम लोग ना फलों के छिलकों को बिल्कुल फेंक देते हैं, उसे कोई उपयोग भी नहीं करते हैं। और इन फलों के छिलकों का ही आज मैं सदुपयोग करने वाली हूँ। गार्डन में अच्छा सा रिजल्ट मिलता है इसका और जितने भी फंगस वगैरह होते हैं सभी दूर भाग जाते हैं। और जितने भी पेड़ पौधे में लगे कीड़े मकोड़े या किसी प्रकार का फंगस होता है वो सभी भी बच जाता है और कंपोस्ट तैयार करके ये अपने पौधों की फर्टिलिटी को भी बढ़ाता है। तो यहाँ पर ना मैं इकट्ठा कर रही हूँ, देखिए संतरे के छिलके डेली यूज़ करते जाती हूँ और एक एक जगह मैं इस तरह से इकट्ठा करती जाती हूँ, ताज़े रखती जाती हूँ, जो पुराने वाले हैं ना वो सूखते जाते हैं। तो इस तरह सबको अच्छी तरीके से धूप में सुखाना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही है कि धूप में तुरंत ही सूख जाते हैं एक दिन में ही और इस तरह से टूटने भी लग जाते हैं। तो इस तरह से मैंने सारे संतरे के छिलकों को सूखने के लिए अच्छी तरीके से रख दी हूँ। और ये जो है ना, ये कीटनाशक के रूप में, चींटियों के बचाने के रूप में या फिर मिट्टी को फर्टाइल करने के रूप में भी बहुत ज़्यादा काम करता है। मिट्टी में भी आप मिक्स कर दीजिएगा ना तो आपकी मिट्टी फर्टाइल हो जाएगी और बहुत ही ज़्यादा पौधों को नुकसान से बचा लेती है, क्योंकि गर्मियों में अक्सर फंगस वगैरह का अटैक तो होता ही रहता है। जैसे हम बाजार से कभी कीटनाशक वगैरह लाते हैं तो उनकी पौधों की ना गुणवत्ता की खराब कर देते हैं, इसीलिए फलों के छिलके का उपयोग कर नेचुरल कीटनाशक हम आमतौर पर तैयार कर लेते हैं। और संतरे का छिलका जो है वो बहुत ही अच्छा Fungicide के रूप में काम करता है और इन्फेक्टेड प्लांट को चारों तरफ से बचाता है, सारे कीड़े मकोड़ों से बचाता है। यहाँ पर देखिए सारे छिलके ना मेरे सूख गए हैं और सभी को जिस तरह से तोड़ती हूँ उसी तरीके से ये टूट भी जाता है। तो सारे अच्छे तरीके से ये सूख चुके हैं, क्योंकि बहुत ही अच्छे से सुखाना जरूरी है ताकि इसमें किसी तरह का मॉइस्चर वगैरह ना रहे। और जो होता है ना ये संतरे का छिलका, ये चींटियों से भी बहुत ज़्यादा बचाता है। तो इसको मैं सारे को मिक्सर जार में ग्राइंड कर ली हूँ और इस तरह से छन्नी में डालकर छान ली हूँ। आप कहेंगे छन्नी में डालने की क्या ज़रूरत है, इसे तो पौधों में ही डालना है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, लेकिन मैं छानी हूँ इसलिए यहाँ पर, क्योंकि जो बारीक वाला है ना उसे मैं फेस पर अप्लाई करने वाली हूँ, क्योंकि फेस पर भी ये बहुत ही अच्छा काम करता है। सन टैनिंग वगैरह हो जाती है उससे गर्मियों में ये बहुत ही अच्छी तरीके से बचाता है। और जो ऊपर में छन्नी में जो बच गया उसे मैं पौधों में इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो दोनों तरीके से मैं यहाँ पर बनाकर तैयार कर ली हूँ। और ये देखिए बहुत ही बारीक बच गया है ना, क्योंकि इसे मैं छन्नी से छान कर साइड कर ली हूँ, जो मैं फेस पे अप्लाई करने वाली हूँ। और जो ऊपर बचा है उसे मैं पौधों में अप्लाई करने वाली हूँ। तो मैं कह रही थी चींटियों से भी ये बहुत ही ज़्यादा बचाता है, क्योंकि इसकी स्मेल से ही कई बार ना फंगस वगैरह भाग जाते हैं। और इसमें जो इसमें जो पोषक तत्व है इसकी वजह से मिट्टी मिट्टी पूरी तरीके से एसिडिक हो जाती है। और जब मिट्टी एसिडिक हो जाएगी तो वो फ्लावरिंग अच्छी करेगी या प्लांट हमारा हेल्दी रहेगा। फ्लावरिंग प्लांट के लिए तो बहुत ही अच्छा कारगर सिद्ध होता है, क्योंकि इसके छिलकों में होता है नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम का अच्छा स्रोत होता है।
जिसके छिलके से कंपोस्ट बनाने में बहुत ही आसानी मिलती है और हमारा पौधा स्वस्थ और हेल्दी रहता है। तो सभी पौधे में मैंने एक एक चम्मच इस तरह से डाल दिए थे और अब मैं इसमें स्प्रे कर रही हूँ। तो स्प्रे पौधों में इसका किस तरह से करना है, तो सबसे पहले आप एक लीटर पानी लीजिए और उसमें दो चम्मच डालकर ना इसको छोड़ दीजिए ओवरनाइट। ओवरनाइट के बाद इसको छान लीजिए और स्प्रे बोतल में डालकर इसको अच्छी तरीके से स्प्रे कर लीजिए। जितने भी स्पाइडर माइट हैं, मिली बग्स हैं या फिर किसी प्रकार के एफिड्स हैं, तो वो सारे ना स्प्रे करने से भाग जाते हैं और सारे पौधों पे कर दीजिए। ऐसा नहीं कि इस पौधे पे किए हैं जिस पे इन्फेक्टेड एरिया है, तो वो जो कीड़े मकोड़े फंगस वगैरह होते हैं वो निकलकर दूसरे पौधे पे चले जाते हैं। और इस टाइम में देखिए लिली भी खिलना शुरू हो गई है और बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करती है इस टाइम में अमारलस लिली। तो सारे पौधों पे मैं इस तरह से स्प्रे कर रही हूँ ताकि किसी भी पौधे पे फंगस वगैरह ना रहे और जो इन्फेक्टेड एरिया है उससे निकलकर वो सीधा मर ही जाए। या फिर आपका जो परमानेंट प्लांट है उसमें भी, या फिर आपका जो सीजनल प्लांट है उसमें भी। तो यहाँ सीजनल प्लांट है ना, उसमें भी मैं अच्छी तरीके से कर दी हूँ ताकि इसकी भी मिट्टी अच्छी हो जाए और इसमें जो कीड़े मकोड़े स्पाइडर माइट्स वगैरह जो अटैक करते हैं ना, सभी हट जाएं। और इस टाइम में क्रोटन पे आप देखिएगा ना कि वाइट वाइट एफिड्स टाइप का बहुत सारे अटैक होने लगे हैं। जैसे जैसे गर्मियाँ बढ़ती है उस तरह से ये आने लग जाते हैं। तो जब आप स्प्रे कर दीजिएगा तो सारे फंगस वगैरह हट जाएंगे और दोबारा आते भी नहीं हैं। हर पंद्रह दिन पर एक बार आप इसका स्प्रे ज़रूर कीजिए, जिससे आपका पौधा स्वस्थ रहे, सुंदर रहे और आसानी से बढ़ता रहे। चाहे वो पौधा सकुलेंट का हो या फिर हो परमानेंट प्लांट या फिर हो किसी प्रकार का सो प्लांट, ऑर्नामेंटल प्लांट, सभी पौधों पे आप इसका स्प्रे अच्छे तरीके से कर दीजिए और सभी की मिट्टी में भी ये एक एक चम्मच डाल दीजिए ताकि सभी कीड़े मकोड़े फंगस वगैरह सभी हटे रहें और आपका प्लांट स्वस्थ सुंदर सदैव बना रहे। तो है ना बिल्कुल फ्री की चीज़ें, क्योंकि अक्सर हम लोग तो छिलके को फेंक ही देते हैं, उसका उपयोग करते नहीं हैं, कहते हैं कि कौन जमा करे। तो एक जगह आप जमा करते जाइए और जब इकट्ठा हो जाए, अच्छी तरीके से सूख जाए, उसके बाद आप उसका उपयोग कर लीजिए। तो सारी चीज़ें बहुत ही आसानी से घर में ही मौजूद हो जाती है और आपको बाहर से Fungicide किसी प्रकार का लाने का ज़रूरत भी नहीं पड़ता है। और सारे पौधे भी आपकी देख रेख में अच्छे से बढ़ते रहते हैं। इस टाइम में तो मॉस रोज भी बहुत ही अच्छी ग्रोथ कर रही है और बहुत फास्ट ग्रोथ कर रही है, क्योंकि इसमें मैंने टाइम से काम कर लिया था ना, इसीलिए। अगर आप मॉस रोज का वीडियो नहीं देखे हैं तो आप उसका वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा कि कैसे कैसे मैंने कौन-कौन से काम किए थे और किस टाइम पे किए थे। तो अगर आप अभी तक आप नहीं किए हैं तो उसको भी आप कर लीजिएगा। और रोज़ पे भी मैं अभी वीडियो डाली हूँ, शायद आप लोगों को बहुत पसंद आया है। आप लोगों को बहुत सारे कमेंट भी आए हैं कि और कौन-कौन से काम करने चाहिए रोज़ में, वो भी वीडियो मैं बहुत जल्दी डाल दूँगी। और आप देख रहे हैं कि रोज़ पे जैसे ही मैं काम की थी ना, पूरी फुल ब्लूमिंग बहुत ही अच्छी करने लगी है। और इस टाइम में तो रोज़ में बाहर आई हुई होती है, सारे पौधे फूलों से बिल्कुल भर जाते हैं, पत्ते से ज़्यादा फ्लावरिंग करती है इस टाइम पे। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you friend, thanks for watching.